Hi students, welcome to my Hindi literature class. बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य के अंतर्गत पाठ आठ का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम कृपया गंदा मत कीजिए है। बच्चों, जैसा कि पाठ के नाम से ही हमें पता चलता है कि कृपया गंदा मत कीजिए, आप लोग सार्वजनिक स्थानों पर लिखा हुआ देखते होंगे। जैसे हम रेलवे स्टेशन पे जाते हैं तो वहाँ पर जगह जगह पर इस तरह के पोस्टर बना के लिखे रह, लिखा रहता है, कृपया गंदा मत कीजिए। इसका मतलब हुआ कि कूड़ा आप कहीं इधर उधर फेंक कर उस जगह को गंदा मत कीजिए, कूड़ा कूड़ेदान में डालिए। तो इसी पर आधारित इस कहानी को हम पढ़ेंगे कि इसमें लेखक कृपया गंदा मत कीजिए के विषय में क्या कहते हैं। तो आइए जानते हैं। लेखक कहते हैं, अभी मैं एक सार्वजनिक स्थान पर खड़ा हूँ, सामने लिखा है कृपया गंदा मत कीजिए। इस आदेश, संकेत या उपदेश के साथ यदि यह भी लिख दिया होता कि गंदा शब्द से क्या अभिप्राय अभिप्रेत है, तो मुझे इसका अर्थ समझ में आसानी समझने में आसानी होती। लेखक कहते हैं कि वह एक किसी सार्वजनिक स्थान पर खड़े हैं, वहाँ पर लिखा है कि कृपया गंदा मत कीजिए। अब गंदा मत कीजिए से उनका क्या आदेश है, वो किस बात के लिए कहा जाते हैं, किस बात के लिए कह रहे हैं कि गंदा मत कीजिए, क्या किस चीज़ का संकेत देना चाहते हैं। अगर ये चीज़ उन्होंने स्पष्ट लिख दिया होता कि क्या गंदा मत कीजिए, तो उन्हें कृपया गंदा मत कीजिए स्लोगन समझने में आसानी होती। शब्द और अर्थ का रात दिन विचार करते करते मुझे प्रत्येक शब्द के अर्थ में संदेह हो जाता है। कह रहे हैं कि किसी भी शब्द को मैं रात दिन उस पर विचार करता हूँ तो मुझे उसके अलग-अलग अर्थ समझ में आने लगते हैं और मुझे उन अलग-अलग अर्थों में संदेह भी उत्पन्न हो जाता है मेरे अंदर। जो लोग धड़ल्ले से शब्दों का प्रयोग करते हैं वे सचमुच कितने भाग्यशाली हैं, कह रहे हैं। और जो लोग धड़ल्ले से मतलब जल्दी से किसी भी शब्द का प्रयोग कर लेते हैं वह कितने भाग्यशाली हैं। मैं तो उपर्युक्त वाक्य को लेकर देश, काल, पात्र आदि की उलझन में पड़ गया हूँ। कह रहे हैं कि जो ऊपर लिखा हुआ है कि कृपया गंदा मत कीजिए, इस वाक्य को ही मैं लेकर इसके देश, काल, पात्र आदि की उलझन में पड़ गया हूँ। गंदा का जो अर्थ मेरी नज़र में है, वही बहुतों की नज़र में नहीं है। मैं मिट्टी के स्पर्श से बचना चाहता हूँ, क्योंकि उसमें मुझे गंदगी दिखती है। कपड़े पर मिट्टी का धब्बा आँखों के, आँखों में खटकने लगता है। कह रहा है कि लेखक कहते हैं कि गंदा का बहुत ही अर्थ है, जैसे किसी को किसी चीज़ से एलर्जी होती है, कोई चीज़ नहीं पसंद होती है, उसके लिए वो चीज़ गंदी होती है, लेकिन वही चीज़ दूसरे को अगर पसंद होती है तो वो उसके लिए वो अच्छी होती है, उसके लिए वो गंदी नहीं होती है। तो यहाँ पर लेखक कह रहा है कि सबका अपना अपना सोचने का तरीका है, अपने अपने भाव हैं, है ना। इसीलिए लेखक ने यहाँ पर देश, काल, पात्र कह रहे हैं कि जो गंदा ना कीजिए स्लोगन है, क्या गंदा नहीं कीजिए वो भी स्पष्ट कर देते हैं तो लोगों को जानने में आसानी होती कि किस चीज़ को गंदा करने से ये मना कर रहे हैं। हम्म इसलिए कह रहे हैं कि मुझे क्या है, मिट्टी गंदी, गंदे का अर्थ मुझे समझ में आता है, मेरी नज़रों में क्या है, मिट्टी के धब्बे हैं जो कि मैं देखता हूँ तो मेरी आँखों में वो खटकने लगते हैं, क्योंकि उससे मेरी नागरिकता और सभ्यता में बट्टा लगता है। कह रहे हैं उस धब्बे से मेरी नागरिकता हो, नागरिक होने में और मेरी सभ्यता में बट्टा मतलब होता है धब्बा लग जाता है। किंतु ऐसे करोड़ों लोग हैं जिन्हें मिट्टी से इतना प्यार है कि वे उस, उससे अलग होने की कल्पना भी नहीं कर सकते। लेकिन कह रहे हैं कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्हें मिट्टी से इतना प्यार है कि वो मिट्टी से अलग होना ही नहीं चाहते हैं। जैसे किसान दिन भर मिट्टी में काम करता है, उस मिट्टी में ही सो जाता है, उस मिट्टी में ही वो बैठ के खाना खा लेता है, है ना। तो उसे मिट्टी से क्या है, प्रेम है। लेकिन यहाँ पर लेखक को उसी मिट्टी से क्या है, पसंद नहीं है। वे हमेशा मिट्टी में सने रहते हैं और उन्हें मिट्टी का स्पर्श उतना ही सुखद और प्रिय है जितना मुझे चंदन का।
कह रहे हैं, और कुछ लोग ऐसे हैं जिनको मिट्टी से प्रेम है, वो दिन भर मिट्टी में सने रहते हैं और वह उससे, उसके छूने से, मिट्टी को छूने से सुख का अनुभव महसूस महसूस करते हैं, अनुभव, सुख का अनुभव उन्हें महसूस होता है। ठीक उसी तरह जिस तरह मुझे चंदन के छूने से होता है। जैसे मैं चंदन रगड़ के अगर अपने सर पे लगाता हूँ या गले पे लगाता हूँ तो जो सुख मैं प्राप्त करता हूँ उस चंदन को लगाने से, ठीक वैसे ही कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मिट्टी को छूने से उस सुख की प्राप्ति करते हैं। जो मेरी नज़र में गंदा है, वह उनके लिए साफ और पवित्र है। कह रहे हैं कि जो मिट्टी मेरी नज़र में गंदी है, वह उनके लिए क्या है, साफ है और पवित्र भी है। वैसे ही गंदा मत कीजिए, इस सूचना को पढ़कर जो प्रतिक्रिया मेरे मन में पैदा होती है, वही उनके मन में नहीं होती। कह रहे हैं कि जैसे एक ही चीज़ को देख के किसी को उससे प्रेम है, से मिट्टी का उन्होंने उदाहरण देते हुए लेखक ने कहा है कि इस मिट्टी से मुझे क्या है, मुझे ये मिट्टी पसंद नहीं है, लेकिन यही मिट्टी कितने लोगों को को प्रिय है। ठीक वैसे ही गंदा मत कीजिए स्लोगन जो है वह कितने लोग को पढ़कर इसका अर्थ समझ में आएगा और वो कुछ को समझ में आएगा तो उनके लिए वो अच्छा है, लेकिन कुछ को गंदा मत कीजिए का अर्थ नहीं समझ में आएगा तो उनके लिए वो क्या है, कोई महत्व नहीं है। वही उनके मन में नहीं होती, इसीलिए वह अपनी नज़र में सफाई बरतते हुए भी मेरी नज़र में गंदगी पैदा करते हैं। कह रहे हैं कि इसीलिए कुछ लोग ऐसे हैं कि उनकी नज़र में वो साफ़ काम कर रहे हैं, सही काम कर रहे हैं, लेकिन वो दूसरों की नज़र में क्या कर रहे हैं, गंदगी फैला रहे हैं। जैसे बच्चों कुछ लोग होते हैं ना कि अपने पास की गंदगी जो है वो दूसरी तरफ झाड़ के वो कर देते हैं। उनकी नज़र में तो उन्होंने वहाँ से गंदगी हटा दी, लेकिन उन्होंने दूसरी जगह पर गंदगी को फैला दिया। यही लेखक यहाँ पर बताना चाहते हैं। एक दिन मैं कहीं जा रहा था, स्टेशन पर पहुँच पहुँचा तो मालूम हुआ कि गाड़ी आधा घंटा लेट है। लाचार प्लेटफॉर्म पर टहलने लगा। कह रहे हैं कि एक दिन की बात है, मैं कहीं जा रहा था, जब स्टेशन पहुँचा तो उन्हें पता चला कि गाड़ी जो ट्रेन है वो आधे घंटे लेट है, इसीलिए अब वो बेकार थे, लाचार मतलब बेकार थे, और वह स्टेशन पर टहलने लगे।
थोड़ी दूर पर सज्जन पर एक सज्जन अपने बिस्तर पर बैठे थे। और आप लोगों ने देखा है स्टेशन का दृश्य कि अगर ट्रेन लेट होती है तो लोग अपना अपना बिस्तर लगाकर, चादर बिछाकर प्लेटफॉर्म पर बैठ जाते हैं नीचे भी। देखने से देहात के रहने वाले और धनी लग रहे थे। उनको जब लेखक ने देखा तो वो ऐसे लग रहे थे कि वो गाँव से आए हुए हैं, लेकिन वो पैसे वाले हैं। दो आदमी उनके पास खड़े थे और उनके पास दो आदमी खड़े थे जिनसे वे बात कर रहे थे, जिनसे कि वो बातें कर रहे थे और प्रायः प्रत्येक प्रत्येक वाक्य की समाप्ति पर एक बार थूक देते थे। जब एक दिशा थूक से सरस हो गई तो दूसरी ओर मुँह पर, मुँह कर बैठ गए, पर क्रम चलता ही रहा और आधे घंटे में के भीतर अपने आसपास की ज़मीन को उन्होंने, उन्हें, उन्होंने तर कर दिया। अब वह कह रहे हैं कि जो वो व्यक्ति है, वह दो लोगों से बतिया रहा था और प्रत्येक जब वो बात करता था तो प्रत्येक एक सेंटेंस बोलने के बाद वह एक बार थूक देता था। ऐसे थूकते थूकते उसने एक साइड गंदा कर दिया। तब क्या किया कि उस बिस्तर पे ही जिस साइड उसने थूक कर गंदा किया था, उधर उसने अपना पीठ घुमा लिया और दूसरी साइड में फिर से थूकने लगे। ऐसे थूकते थूकते आधे घंटे के अंदर अंदर उसने क्या किया, वहाँ जहाँ बैठा था उधर के अगल बगल की ज़मीन पूरी थूक के मारे गीली कर दी। मैं उनकी इस चेष्टा को टहलते टहलते ध्यान से देख रहा था और मैं उनके द्वारा किए हुए इस काम को, इस चेष्टा को मतलब प्रयास को, कोशिश को, जब मैं प्लेटफॉर्म पर टहल रहा था तो टहलते टहलते मेरी नज़रें उन्हीं पर थी, मैं उनको ध्यान से देख रहा था। अपनी समझ से वह कोई काम ऐसा नहीं कर रहे थे जो गंदा कहलाता, कहला सके। यही उनके जीवन का सहज क्रम था। और अपने जाने में वो कोई ऐसा काम नहीं कर रहे थे, वो अपनी तरफ़ से गंदा नहीं कर रहे थे कोई चीज़, लेकिन वो क्या था, उनके जीवन का जन्मजात मतलब सहज क्रम था। मतलब ये रोज़ करने वाली दिन की, हर दिन की प्रक्रिया थी कि वो कुछ पान मसाला खाते थे और वो थूकते थे तो वो उनका भाई खाने के बाद थूकना उनका काम था। लेकिन वह अपने जाने में वो गलत नहीं कर रहे थे, लेकिन वो क्या हो रहा था, गलत हो रहा था।
उनके थूक में रंगीनी नहीं थी, अर्थात वे तम्बाकू सेवी थे। और जो वो थूक थूक रहे थे तो जैसे मसाला वसाला कोई खा के थूकता है तो उसका कलर आता है, लाल रंग का ऐसे कलर आते हैं। लेकिन वो जो थूक थूक रहे थे उसमें कोई भी कलर नहीं आ रहा था। क्यों? क्योंकि वह तम्बाकू खा रहे थे और तम्बाकू में कोई कलर थूकने पर नहीं आता है। पान खाने वालों की छाप तो और भी गहरी होती है। कह रहे हैं कि जो पान खाते हैं वो तो जहाँ पर थूक देते हैं वहाँ पर क्या होता है, रेड रेड हो जाता है ना, उसकी छाप वो अलग ही गहरी करके छोड़ देते हैं, वो लाल लाल दाग मिटता भी नहीं है, है ना। और मुझे कम पान से भी ऐसे मिले जो पीक फेंक फेंकते समय जगह के बारे में भी नहीं सोचते। कह रहे हैं कि और मुझे बहुत ही कम ऐसे पान सेवी मिले हैं जो पान खा, पान का सेवन करने वाले लोग मिले हैं जो पान खाने के बाद जगह के बारे में बिना सोचे ही थूक देते हैं, पिक फेंक देते हैं। पिक मतलब जो पान के बाद जो थूक थूका जाता है उसको पिक बोलते हैं। बच्चों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इसमें कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप अपनी कक्षा में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।